नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि खाना खाने के बाद चाय पीने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। जी हाँ, ज़्यादातर लोगों को मालूम है कि चाय में कैफीन के अलावा अन्य रसायन मौजूद होते हैं जो कि माइंड को एक्टिव रखने का कार्य करते हैं। यही कारण है कि व्यक्ति को चाय पीने की लत लग जाती है, वो इसका एडिक्टिव हो जाता है। लेकिन खाना खाने के बाद चाय पीना वास्तव में काफ़ी हानिकारक हो सकता है और वो किन कारणों से हो सकता है, चलिए आपको बताते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि चाय में फेनोलिक यौगिक पाया जाता है जो कि शरीर में उच्च मात्रा में लोह यानी कि आयरन के अवशोषण को रोकता है। फेनोलिक और आयरन की उपस्थिति के कारण पेट में कॉम्प्लेक्स आयरन का निर्माण हो जाता है, जिसके कारण पेट से संबंधित कई प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। इसके अलावा खाना खाने के ठीक बाद चाय पीने से शरीर में कैटेचिन की कमी के कारण कई प्रकार की प्रॉब्लम पैदा हो जाती है। इसलिए पेट के रोगियों को विशेष रूप से यह ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें किसी भी स्थिति में खाना खाने के बाद मसाला चाहिए हो या फिर सामान्य सी चाहिए हो, बिल्कुल भी इनका सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अगला इसका नुकसान होता है ब्लड प्रेशर के रूप में। जी हाँ, हार्ट संबंधित रोगों से ग्रसित लोगों को खाना खाने के बाद चाय नहीं पीना चाहिए। इसके अलावा उन्हें बहुत ज़्यादा चाय के अलावा कॉफ़ी भी पीने से परहेज करना चाहिए। इसका कारण ये है कि चाय और कॉफ़ी दोनों में पर्याप्त मात्रा में कैफीन मौजूद होता है जो ब्लड प्रेशर को इंक्रीज कर देता है, जिसके कारण दिल की धड़कन यानी कि हार्ट बीट में उतार चढ़ाव होने लगता है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी कारणवश चाय पीना भी चाहता है तो उसे खाना पचने के बाद ही चाय पीने की कोशिश करनी चाहिए। इसके साथ ही रेगुलर चाय पीने की बजाय चाय में पर्याप्त मात्रा में दालचीनी और अदरक मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, इसके अगले नुकसान की बात करें तो वो ये है कि ये खनिजों की मात्रा खत्म कर देता है। जी हाँ, आपको बता दें कि खाना खाने के बाद और खाना खाने से पहले चाय पीने का जो टाइम होता है उसके बीच में गैप होना ज़रूरी है। इसका कारण ये है कि खाना ठीक से पहले और तुरंत बाद चाय पीने से शरीर में जिंक, आयरन, कैल्शियम की तत्काल खपत यानी कि तत्काल कंजप्शन नहीं हो पाती है, जिसके कारण शरीर में आयरन सहित अन्य खनिज तत्वों की कमी हो जाती है। चाय में टेनिन पाया जाता है जिसके कारण शरीर में आयरन की कमी हो सकती है। इसलिए खाना खाने के बाद और चाय पीने के बीच में कम से कम एक घंटे या इससे ज़्यादा का टाइम, इससे ज़्यादा का गैप ज़रूर होना चाहिए, नहीं तो ये नुकसान बहुत ज़्यादा करेगी। तो दोस्तों, यही थे वो तीन मेन कारण जिस वजह से खाना खाने के बाद चाय पीना नुकसानदायक साबित हो सकता है आप लोगों के लिए। तो यही थी हमारी आज की एक और महत्वपूर्ण जानकारी जो होती है यही समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए और पास में दिए गए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल के बटन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।